नमस्कार, Indiavoice देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रिया डंगवाल। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी और अहम खबर के साथ। यूपी की सियासत से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का अखिलेश यादव पर पलटवार। सियासी विवाद के बीच केशव प्रसाद मौर्य ने ट्वीट किया है, बीजेपी की देश प्रदेश दोनों जगह सरकार है, ऐसा केशव प्रसाद मौर्य ने लिखा है। दोनों जगह मजबूत संगठन और सरकार है। सपा का पीडीए सिर्फ और सिर्फ एक धोखा है। यूपी में सपा के गुंडाराज की वापसी संभव नहीं है। बीजेपी 2027 विधानसभा चुनाव में 2017 का प्रदर्शन दोहराएगी। तो बड़ी खबर आपको बता दें, यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य पूरी तरह से एक्टिव नजर आ रहे हैं। अखिलेश यादव पर जमकर उन्होंने पलटवार करा है। हालांकि थोड़ी देर पहले अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जमकर योगी सरकार को घेरा था, अंतरकलह की बात कही थी। अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ तौर कहा था कि कुर्सी की लड़ाई ने जनता को उत्तर प्रदेश में परेशान कर दिया है। कहीं ना कहीं अखिलेश यादव ने केशव प्रसाद मौर्य और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दोनों पर ही निशाना साधा था। वहीं अखिलेश यादव की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब देते हुए डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने ट्वीट कर अखिलेश यादव पर पलटवार किया है। उन्होंने साफ तौर पर लिखा है कि बीजेपी की देश और प्रदेश दोनों जगह सरकार है, दोनों जगह मजबूत संगठन और सरकार है। सपा का पीडीए का फॉर्मूला महज एक धोखा है। यूपी में सपा के गुंडाराज की फिर से वापसी नहीं होगी, वापसी असंभव है। और 2027 विधानसभा चुनाव में बीजेपी 2017 को ही दोहराएगी। आपको बता दें कि 2017 विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत बीजेपी ने हासिल की थी। तो यूपी की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है, जिसमें करहल, मिल्कीपुर शामिल है, साथ ही कठेरी और कुंदरकी शामिल है। तो ये वो 10 विधानसभा सीटें आपको बता रहे हैं जहां उपचुनाव होना है। गाजियाबाद, खैर इसमें शामिल है, करहल, मिल्कीपुर। तो ये वो 10 सीटें करहल, मिल्कीपुर, कठेरी, कुंदरकी, ये वो 10 विधानसभा सीटें हैं जो लोकसभा चुनाव के दौरान खाली हुई थी। गाजियाबाद, खैर, मीरापुर, फूलपुर और मझवा, ये वो 10 विधानसभा सीटें जिनमें यूपी में उपचुनाव होना है। सीसामऊ, तो उपचुनाव की तैयारी को लेकर इन 10 सीटों पर जिस तरह से उपचुनाव होना है, इस उपचुनाव को एक सेमीफाइनल के तौर पर भी देखा जा रहा है। सीएम योगी की अगुवाई में मंत्रियों की आज बैठक हुई थी।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंत्रियों के साथ बैठक कर हर सीट के प्रभारी मंत्री के साथ चर्चा की और मंत्रियों को ग्राउंड पर जाकर बूथ को मजबूती देने की नसीहत दी। साफ तौर पर निर्णय यहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने लिया, क्योंकि उत्तर प्रदेश में पूरी तरह से सियासी हलचल तेज है। एक तरफ जहां समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का कद बढ़ता जा रहा है, लोकसभा चुनाव के दौरान बेहतर प्रदर्शन यहां रहा समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन का, दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी बैकफुट पर यहां नजर आई। यही वजह है कि यूपी में सियासत पूरी तरह से गर्म है और अब सभी की निगाहें उन 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव पर है। इसी बीच अखिलेश यादव ने आज पलटवार कर जमकर केशव प्रसाद मौर्य और योगी आदित्यनाथ को घेरा। अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ तौर पर कहा कि कुर्सी की लड़ाई ने यूपी की जनता को परेशान कर दिया है। वहीं अखिलेश यादव पर पलटवार करते हुए डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव पर पलटवार कर साफ तौर पर कहा कि 2027 में बीजेपी 2017 का प्रदर्शन दोहराएगी। ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते हैं संवाददाता कृष्णा मिश्रा का। कृष्णा, जिस तरह से थोड़ी देर पहले अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर साफ तौर पर केशव प्रसाद मौर्य और योगी आदित्यनाथ को घेरते हुए कहा था कि कुर्सी की लड़ाई ने यूपी की जनता को परेशान कर दिया है, वहीं दूसरी तरफ अब उस वार पर पलटवार करते हुए डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने साफ और स्पष्ट संदेश देते हुए कहा कि अब जंगल राज की वापसी नहीं होगी।
देखिए रिया, भारतीय जनता पार्टी जो है लगातार जो है ऐसे कोशिशें करती आ रही है और अगर अखिलेश यादव की बात करें तो जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बयान दिया था, उस बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता थे जो पार्टी के विरोध में बयान देते हुए नजर आ रहे थे। तो उसी को देखते हुए जो समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जो है सरकार को घेरा था कि जो है कुर्सी की लड़ाई में प्रदेश की जनता को न पीसा जाए। और इसी पर अब अखिलेश यादव के बयान को पलटवार करते हुए केशव प्रसाद मौर्य ने जो है एक बड़ा बयान दिया है और अपने एक्स के माध्यम से बताया है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर ना तो कोई कलह है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में भी मजबूत है और प्रदेश में भी मजबूत है, भारतीय जनता पार्टी का संगठन भी मजबूत है और अब उत्तर प्रदेश में दोबारा समाजवादी पार्टी की वापसी नहीं होने वाली है। समाजवादी पार्टी के दौरान जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में गुंडा राज था, अब उस गुंडा राज की दोबारा वापसी नहीं होगी और भारतीय जनता पार्टी जो है लगातार जनता के हित में काम करती हुई नजर आ रही है। और उस जो है केशव प्रसाद मौर्य के इस बयान के बाद ये भी कयास लगाया जा रहा है कि सरकार और केशव प्रसाद मौर्य के बीच जो अनबन थी वो कहीं ना कहीं अनबन अब खत्म होती दिखाई पड़ रही है, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य के ही बयान पर
क्या यही वजह कि जेपी नड्डा से दिल्ली में मुलाकात केशव प्रसाद मौर्य की और उसके बाद अब फ्रंट फुट पर आते हुए केशव प्रसाद मौर्य नजर आ रहे हैं?
बिल्कुल जो है रिया, बताया जा सकता है कि जिस तरीके से कल केशव प्रसाद मौर्य की मुलाकात हुई है जेपी नड्डा से और उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष भी मौजूद थे भूपेंद्र चौधरी, तो कई अहम जो है मुद्दों पर चर्चा हुई, उपचुनाव को लेकर चर्चा हुई और जो चर्चाएं लगातार हो रही थी कि समाजवादी पार्टी लगातार उत्तर प्रदेश में जो है भारतीय जनता पार्टी को घेरने का काम कर रही, तो उसको किस तरीके से रोका जाए। और जो भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता थे जो पार्टी के विरोध में बयान दे रहे थे, पार्टी लाइन से हट के जो बयान दे रहे थे, इस पर भी चर्चा की गई है, चाहे वो मोती सिंह हो, चाहे वो रमेश मिश्रा विधायक हो, तो तमाम इन मुद्दों पर चर्चा हुई है। क्योंकि उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव होने हैं और उपचुनाव को देखते हुए जो समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव थे, उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी में जो अंदर कलह चल रही है, जो कुर्सी की लड़ाई चल रही है, उसमें प्रदेश की जनता पिसती हुई नजर आ रही है, तो ऐसा न किया जाए। तो उसी को आज पलटवार करते हुए केशव प्रसाद मौर्य ने जो है अखिलेश यादव पर एक जो है बड़ा बयान दिया है और उन पर पलटवार किया है। केशव प्रसाद मौर्य ने बताया है कि अब भारतीय जनता पार्टी देश और प्रदेश दोनों जगह जो है संगठन और राजनीतिक तौर पर मजबूत है और अब समाजवादी पार्टी की कोई स्थिति नहीं है, कोई ऐसी स्थिति बनती नहीं दिखाई दे रही है कि उसकी वापसी होगी। और जो गुंडा राज था समाजवादी पार्टी के शासनकाल में, वो भारतीय जनता।
उसकी वापसी भी असंभव है, ऐसा उन्होंने बोला है। लेकिन कृष्णा, हमने लोकसभा चुनाव के दौरान बीजेपी का प्रदर्शन देखा, काफी निराशाजनक रहा और उसकी एक वजह अंतरकलह भी मानी जा रही थी। उसके बाद जिस तरह से बीजेपी के कई सारे विधायकों के बयान सामने आए, खुद केशव प्रसाद मौर्य का बयान सामने आया, जिसके बाद अखिलेश यादव ने अंतरकलह को लेकर बीजेपी को घेरा भी। अब क्योंकि मनाने की यहां पर कोशिश की गई, जेपी नड्डा ने साफ तौर पर आदेश यहां पर दिया है कि आगे जो विधानसभा चुनाव है उन पर सबकी निगाह है और जिस तरह से जो उपचुनाव है, क्या माना जाए जो अंतरकलह थी वो मिटती हुई यहां पर नजर आ रही है?
बिल्कुल रिया, जो अंतरकलह भारतीय जनता पार्टी में देखी जा रही थी वो कहीं ना कहीं जो कल मुलाकात हुई है राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से केशव प्रसाद मौर्य की, भूपेंद्र चौधरी की, उसके बाद जो है ये लगातार इस पे जो है विचार किया जा रहा है और ये खत्म होती दिखाई दे रही है। इसीलिए आज केशव मौर्य ने अखिलेश यादव पर प्रहार करते हुए कहा है कि जिस तरीके से 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी, उसी तरह जो है 2027 में भी भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी और डबल इंजन की जो सरकार प्रदेश और जो देश की सरकार मिलकर और जनता के हित के लिए जो जन कल्याणकारी योजनाएं चला रहे हैं उस पर काम करेंगे। तो कहीं ना कहीं अब जो केशव प्रसाद मौर्य है वो एकदम सामने आते हुए और उन्होंने एक मोर्चा संभाला है कि जो भारतीय जनता पार्टी की जो अंतरकलह की जो खबरें प्रदेश की जनता के बीच में जा रही थी उसको खत्म करने का प्रयास भी किया जा रहा है। इसी को लेकर केशव प्रसाद मौर्य ने आज ये ट्वीट किया है। ये ट्वीट जो है काफी हद तक माना जा रहा है कि अब जो परिस्थितियां बन रही थी भारतीय जनता पार्टी के सामने उपचुनाव से पहले कि पार्टी के भीतर ही जो है कुछ ऐसे नेता हैं जो है भाजपा से बगावत करते दिखाई पड़ रहे हैं, तो उसको खत्म करने का पूरा प्रयास जो है शीर्ष नेतृत्व ने भारतीय जनता पार्टी के किया है और उस पर अब भारतीय जनता पार्टी सफल भी दिखाई दे रही है।
कृष्णा, एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य ने समाजवादी पार्टी को घेरते हुए कहा कि अब गुंडा राज की वापसी असंभव है उत्तर प्रदेश में। दूसरी तरफ जो समाजवादी पार्टी का पीडीए का फॉर्मूला है उस पर भी उन्होंने निशाना साधा और कहा कि सपा का पीडीए सिर्फ और सिर्फ धोखा है। क्या माना जाए जिस तरह से केशव प्रसाद मौर्य एक बड़ा ओबीसी चेहरा है उत्तर प्रदेश में और अब पीडीए को लेकर समाजवादी पार्टी को घेरना?
देखिए रिया, भारतीय जनता पार्टी या और केशव प्रसाद मौर्य ये लगातार पीडीए को लेकर समाजवादी पार्टी को घेरते नजर आए हैं और आज केशव प्रसाद मौर्य ने बताया है कि समाजवादी पार्टी का जो पीडीए का फार्मूला है ये महज एक जो है प्रदेश की जनता और जनप्रतिनिधियों को धोखा देने का काम समाजवादी पार्टी कर रही है। अब इस पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव का क्या जो है रुख रहता है तो देखने वाली बात होगी। लेकिन जो समाजवादी पार्टी है वो लगातार पीडीए के रणनीति के साथ जो है 2024 में जो अब भारतीय जनता जो उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव होना है उसमें जा रही है। अखिलेश यादव का कहना है कि हम पीडीए के फार्मूले से लोकसभा चुनाव लड़े थे और विधानसभा के उपचुनाव भी हम पीडीए के फार्मूले के तहत ही लड़ेंगे। तो अब अखिलेश यादव इस पर क्या पलटवार करते हैं तो देखने वाली बात होगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार उनको घेरते हुए नजर आ रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में चाहे वो जो है सुरक्षा व्यवस्था हो, चाहे स्वास्थ्य व्यवस्था हो, चाहे भ्रष्टाचार का आरोप हो, चाहे गुंडा राज का आरोप हो, ये लगातार समाजवादी पार्टी पर लगाती नजर आ रही है। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि वह ऐसे नेताओं के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई भी कर रही है। वो नेता चाहे समाजवादी पार्टी के हों, चाहे कांग्रेस के हों, चाहे खुद भारतीय जनता पार्टी के ही क्यों ना हो।
बिल्कुल, पीडीए को लेकर और गुंडा राज को लेकर हालांकि समाजवादी पार्टी को यहां पर घेरा जरूर गया है, लेकिन हालांकि इसका क्या रिएक्शन जनता के बीच देखने को मिलता है, कितना फायदा बीजेपी को होता है। केशव प्रसाद मौर्य जिस तरह से फिर से फ्रंट फुट पर आए हैं और अंतरकलह जो है यहां पर समाप्त करने की बात सामने आई है, उसका कितना फायदा बीजेपी को होता है उस पर सभी की निगाहें। कृष्णा, आप बने रहिएगा, आगे भी आपसे जानकारी लेंगे। वहीं खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात यूपी की सियासत से जुड़ी बड़ी खबर की कर लेते हैं। आज शाम 6 बजे राज्यपाल से मिलेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। सीएम योगी ने राज्यपाल से मिलने के लिए समय मांगा है। शाम 6 बजे राजभवन जाएंगे सीएम योगी आदित्यनाथ और राजनीतिक चर्चा के बीच आज राज्यपाल से सीएम योगी की आज खास मुलाकात। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें, जिस तरह से राजनीतिक गलियारों में अलग अलग तरह की चर्चाएं चल रही हैं, इस बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात के लिए समय मांगा है। सीएम योगी आदित्यनाथ आज शाम 6 बजे राज्यपाल से मुलाकात करेंगे। हालांकि किस संबंध में मुलाकात है उसकी अभी पूरी तरह से जानकारी नहीं है, लेकिन मुलाकात आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल से मुलाकात के लिए समय मांगा है। शाम 6 बजे राजभवन में मुलाकात होगी। मुलाकात के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है उस पर सभी की निगाहें रहेंगी। किन किन मुद्दों पर यहां पर चर्चा होती है, आखिर किस वजह से ये मुलाकात खास मानी जा रही है, इस पर सभी की निगाहें। इसके लिए थोड़ा और इंतजार यहां पर करना पड़ेगा क्योंकि शाम 6 बजे यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मिलने के लिए समय मांगा है। तो यूपी की सियासत से जुड़ी बड़ी खबर, आज सुबह ही हमने देखा था किस तरह से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उपचुनाव को लेकर बैठक की थी, सभी मंत्रियों के साथ, अपने कैबिनेट के साथ बैठक की थी और हर उस क्षेत्र के प्रभारी मंत्री को साफ तौर पर बूथ लेवल पर जाकर बूथ को मजबूत करने के निर्देश दिए थे। वहीं अब राज्यपाल से उनकी मुलाकात, हालांकि मुलाकात में क्या कुछ निकलकर सामने आता है उस पर सभी की निगाहें। कृष्णा मिश्रा हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। कृष्णा, जिस तरह से यूपी की सियासत पूरी तरह से गर्म है, काफी तरह की चर्चाएं चल रही है और इन चर्चाओं के बीच अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल से मिलने के लिए समय मांगा है, आखिर किस संबंध में यह मुलाकात? कृष्णा, आपको आवाज मिल पा रही है? ठीक है, शायद संपर्क कृष्णा से टूट गया है, एक बार फिर से जोड़ने का प्रयास करेंगे। तब तक आपको बता दें कि जिस तरह से राजनीतिक चर्चाएं काफी ज्यादा गर्म है उत्तर प्रदेश में, उसी तरह से अब इन चर्चाओं के बीच आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात के लिए समय मांगा है। हालांकि किस संबंध में मुलाकात है वो अब से कुछ ही देर में साफ हो जाएगा। शाम 6 बजे राजभवन जाकर सीएम योगी आदित्यनाथ राज्यपाल से मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात को काफी खास भी माना जा रहा है क्योंकि आज सुबह ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने कैबिनेट के साथ बैठक की थी, कैबिनेट मंत्रियों के साथ बैठक की थी और जिस तरह से यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, उन 10 सीटों पर बढ़त बनाने के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने उन क्षेत्रों के प्रभारी मंत्रियों को उन क्षेत्रों में जाकर बूथ लेवल पर संगठन को मजबूत करने के, पार्टी को मजबूत करने के निर्देश दिए थे। वहीं आज सुबह जिस तरह से कैबिनेट के साथ बैठक और उसके बाद अब शाम 6 बजे राज्यपाल से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मिलेंगे। राज्यपाल से मुलाकात के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने समय मांगा है। हालांकि किस संबंध में मुलाकात है ये अब से कुछ ही देर में साफ हो जाएगा। तो यूपी की सियासत से जुड़ी बड़ी खबर, आज शाम 6 बजे राज्यपाल से मुलाकात करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। सीएम योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल से मिलने के लिए समय मांगा है। शाम 6 बजे राजभवन जाकर सीएम योगी आदित्यनाथ राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात करेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते हैं संवाददाता कृष्णा मिश्रा का। कृष्णा, जिस तरह से राजनीतिक चर्चाएं उत्तर प्रदेश में पूरी तरह से गर्म है, इन चर्चाओं के बीच आज राज्यपाल से मुलाकात के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समय मांगा है, आखिर किस संबंध में यह मुलाकात और क्या मायने?
देखिए रिया, जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज अपने कैबिनेट मंत्रियों के साथ मुलाकात की है। मुलाकात के बाद उन्होंने जो है फीडबैक लिया है कि जो 30 जून को बैठक हुई थी, उस बैठक में जो मंत्रियों को दायित्व दिया गया था कि जो 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है वहां बीच जनता के बीच में जाएं और वहां से रणनीति तैयार करके और उन्हें जो है समीक्षा जो तैयार करके रिपोर्ट तैयार करी है वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को सौंपेंगे। उसके बाद बैठक के तुरंत बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के राज्यपाल से समय मांगा है। शाम को 6 बजे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मुलाकात होगी। राजनीतिक जो जानकार हैं अगर उनकी माने तो वो उनका साफ तौर पर कहना है कि इसको लेकर जो सियासी गलियारों में चर्चा का विषय बना हुआ कि इस बैठक के बाद जो है उत्तर प्रदेश के जो है राजनीति में एक बड़ा फेरबदल देखने को भी मिल सकता है। तो वहीं पर खबर ये भी निकल के आ रही है कि ये मुलाकात एक औपचारिक मुलाकात भी हो सकती है। अब इस मुलाकात की मायने क्या है, यह मुलाकात राजनीतिक मुलाकात है या जो है यह औपचारिक मुलाकात है, ये तो मुलाकात के बाद ही स्पष्ट होगा। लेकिन जो ये खबर है, ये खबर है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज शाम 6 बजे राज्यपाल से मुलाकात करेंगे और मुलाकात के बाद मंत्रिमंडल में भी विस्तार को लेकर चर्चा की जा सकती है। और 10 सीटों पर उपचुनाव होना है उत्तर प्रदेश में, तो उपचुनाव के बाद जो है कयास लगाया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल में विस्तार किया जा सकता है।
बिल्कुल, आज जिस तरह से पहले अपने कैबिनेट के साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बैठक की, उसके बाद अब राज्यपाल से मुलाकात के लिए समय मांगा है। हालांकि किस संबंध में मुलाकात है उसके लिए थोड़ा और इंतजार यहां पर जरूर करना पड़ेगा कृष्णा, लेकिन जिस तरह से आपने भी कहा, कितना मान सकते हैं कि कुछ बड़ा फेरबदल यहां पर संभव?
देखिए रिया, अगर फेरबदल की बात करें तो फेरबदल अगर होना होगा तो जो 10 सीटों पर उपचुनाव होना है, उपचुनाव के बाद ही कोई फेरबदल होगा। लेकिन अगर राजनीतिक जो जानकार हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं, अगर उनकी माने तो उनका साफ तौर पर कहना है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का जो प्रदर्शन रहा है उसके बाद उत्तर प्रदेश में जो है कई एक बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं, मंत्रिमंडल में भी बदलाव हो सकता है और इसको लेकर जो है लगातार चर्चाएं हो रही थी। तो इसी बीच आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्यपाल से मिलेंगे। राज्यपाल से मिलने के बाद क्या कुछ बातचीत होती है ये तो बाद में जो है साफ होगा, लेकिन जो ये मुलाकात है, ये मुलाकात।
बिल्कुल, यानी मुलाकात के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है, किस संबंध में मुलाकात और क्या कुछ मायने, उसके लिए शायद थोड़ा और इंतजार कृष्णा, आप नजर बनाए रखें। बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए। वहीं अब बात प्रयागराज की कर लेते हैं। माफिया अतीक अहमद से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, अतीक अहमद की 50 करोड़ की संपत्ति पर कब्जा कर लिया गया है। 50 करोड़ की बेनामी संपत्ति राज्य सरकार के नाम हो गई है। गैंगस्टर एक्ट में पुलिस ने संपत्ति को कुर्क किया था। कैंट थाने में गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा दर्ज हुआ था। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें, माफिया डॉन अतीक अहमद की 50 करोड़ की संपत्ति पर यहां पर सरकार ने संपत्ति को कुर्क कर लिया है। 50 करोड़ की बेनामी संपत्ति अब राज्य सरकार की हो गई है। गैंगस्टर एक्ट में पुलिस ने संपत्ति को कुर्क किया था। कैंट थाने में गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा दर्ज हुआ था। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें प्रयागराज से, जहां माफिया डॉन अतीक अहमद की 50 करोड़ की संपत्ति को सरकार ने, प्रशासन ने कुर्क कर लिया है।
ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते हैं संवाददाता शोएब रिजवी का। शोएब, गैंगस्टर एक्ट में कार्रवाई करते हुए अतीक अहमद की 50 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति को यहां पर कुर्क कर लिया गया है, क्या जानकारी?
ये पूरा जो मामला है ये अतीक की इस संपत्ति के बारे में बताया जा रहा है कि बेनामी संपत्ति थी जो यहाँ की गौसपुर कटौला इलाके में थी। 25 करोड़ की इसकी कीमत बताई जा रही है और ये संपत्ति पिछले दिनों कुर्क की गई थी। उसके बाद बाकायदा जो कमिश्नर कोर्ट है वहां से नोटिस जारी किया गया था और ये कहा गया था कि ये जो बेनामी संपत्ति इसके बारे में जिसकी संपत्ति वो साक्ष्य प्रस्तुत करे, लेकिन फिलहाल ये जो साक्ष्य है वो प्रस्तुत नहीं हो सका और अब ये जमीन राज्य सरकार के अधीन कर दी गई। तो कह सकते हैं कि ये बेनामी संपत्ति थी जो अतीक की थी, किसी के नाम पे ली गई थी। इस संपत्ति को ऐसा बताया जा रहा है कि जो जराइम की दुनिया है उससे जो धन अर्जित किया था उससे संपत्ति खरीदी गई थी, इस तरह की तमाम चीजें थी और इसी वजह से इस पर कार्रवाई की गई थी। इस संपत्ति को कुर्क कर लिया गया था। कुर्क करने के बाद बाकायदा जो कानूनी प्रक्रिया उसके तहत उसमें गैंगस्टर कोर्ट में भी ये मामला पहुंचा और वहां पर एक तरह से ये साक्ष्य प्रस्तुत नहीं किया जा सका जिसकी ये संपत्ति है और इसके बाद अब इस संपत्ति को राज्य सरकार के अधीन कर दिया गया, यानी राज्य सरकार के अंडर में ये संपत्ति जा चुकी। तो ये कह सकते हैं एक बड़ा झटका है, एक बड़ी कीमत की ये जमीन है, करीब 50 करोड़ इसकी कीमत बताई जा रही है जो फिलहाल अब राज्य सरकार के अधीन कर दी गई, राज्य सरकार के कब्जे में रहेगी। दरअसल ये जमीन जो थी वो गौसपुर कटौला में बेनामी संपत्ति के रूप में बताया जा रहा था और इसी आधार पर इस पर कार्रवाई की गई थी।
शोएब, जिस तरह से गैंगस्टर एक्ट से जुड़ा ये पूरा मामला, 50 करोड़ की से ज्यादा की संपत्ति है जिसको कुर्क कर लिया गया है, क्या माना जाए कि आगे भी ऐसी कार्रवाई संभव?
और इसी आधार बिल्कुल अगर देखा जाए तो अब तक अतीक अहमद से जुड़े मामले में बहुत कार्रवाइयां हो चुकी हैं, लेकिन ये कह सकते हैं कि साम्राज्य या तो बहुत बड़ा है या कहीं ना कहीं अभी भी ऐसी चीजें हैं जिस पर निगाहें लगातार प्रशासन की, सरकार की बनी हुई है और इसी वजह से ये चीजें निकल कर सामने आ रही। आज की जो कार्रवाई है वो इस ओर इशारा कर रही है कि आने वाले दिनों में इस तरह की और भी कार्रवाई देखने को मिल सकती है, क्योंकि अभी भी बहुत बड़ी संपत्ति के बारे में कहा जा रहा है कि जो नामी बेनामी तरीके से अर्जित की गई थी, जो इनके या इनके लोगों के द्वारा उनके कब्जे में है, जिसको कहीं ना कहीं चिन्हित करके उस पर कार्रवाई करने की जो सरकार की मंशा है वो लगातार जारी है और इसी कड़ी में आज ये कार्रवाई हुई थी और आने वाले दिनों में इस तरह की और कार्रवाई देखने को मिल सकती है।
यानी बड़ी कार्रवाई यहाँ पर प्रशासन द्वारा 50 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति को यहाँ पर कुर्क किया गया है। अगर आगे की कार्रवाई की बात करें, क्योंकि कई सारे गैंगस्टर एक्ट के मामले जो थे माफिया डॉन अतीक अहमद पर दर्ज थे, उनके भाई पर दर्ज थे, आगे और क्या कुछ कार्रवाई इस कदम में?
देखिए, इस तरह की कार्रवाइयों के साथ साथ कई कार्रवाइयों, ऐसी कार्रवाइयों जिसमें बाकायदा बुलडोजर के जरिए उसको जमींदोज किया गया, ऐसी संपत्ति जो अवैध तरीके से कब्जा की गई थी उसको कब्जा मुक्त कराया गया है, कुछ संपत्तियों को अटैच किया गया है, कुछ संपत्तियां अभी भी हैं जिसको चिन्हित करने की सरकार की और प्रशासन की कोशिश है। उसमें कई ऐसे भूभाग मिले हैं जिसमें कहीं ना कहीं
शोएब, क्या ऐसी और कोई बेनामी संपत्ति माफिया डॉन अतीक अहमद या उनसे जुड़े करीबियों की यहां पर चिन्हित की गई हो?
देखिए अभी जांच चल रही है और इसी वजह से अभी कहा जा सकता है कि अभी बहुत से ऐसी जमीनें हो सकता है कि प्रशासन की निगाह में आए, क्योंकि इस तरह की संपत्तियां बेनाम तरीके से अर्जित की गई है और बेनाम लोगों की है। तो इसके लिए कहीं ना कहीं जैसे इस जमीन के बारे में कहा जाता है कि जिसके नाम पर ये संपत्ति ली गई थी वही सामने आकर के उसने ये बताया था कि ये संपत्ति उसकी नहीं है, उसके नाम पर जरूर कुछ लोगों ने की थी। तो ऐसे लोग भी निकल कर सामने आएंगे तो और भी संपत्तियां सामने आएगी और प्रशासन ये कोशिश लगातार कर रहा है कि ऐसी संपत्तियां जो किसी दूसरे के नाम पर कर दी गई हैं वो अगर सामने आते हैं तो इस तरह के और भी खुलासे होंगे और वो भी संपत्तियां कुर्क की जाएंगी।
क्या फिर ऐसे लोगों को उनकी संपत्ति यहां पर वापस करने की प्रशासन की तरफ से कोई कोशिश या कुछ सोच हो?
ये कह सकते
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शोएब आपका तमाम जानकारी के लिए। वहीं इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, बने रहे हमारे साथ।